एकता कपूर का सुपरिट शो नागिन दर्शकों के बीच कई बार धमाल मचा चुका है इस शो के 5 सीजन डिलीज हो चुके हैं और दर्शकों ने सभी को प्यार दिया है नागिन 5 की बात करें तो उसे दर्शकों का थोड़ा कम प्यार मिला था लेकिन इस कारण एकता कपूर के होसले पस्त नहीं हुए है माना जा रहा है कि एकता कपूर जल्द ही नागिन 6 के साथ धमाल मचाने के लिए लोटेंगी कोरोना वारिस मां हमारी के बाद वो फैंस को बड़ा सर्प्राइस देंगी और टीवी टी आरपी लिस्ट में भड़ा दमागा करेंगी दोस्तों अगर आपने अभी तक अमारे चैनल को सब्स्ट्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर कीजिये ताकि मारी लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुचते रहे नागिन चै को लेकर अभी से फैंस में उक्सुकता देखने को मिल रही है नागिन चै का इंतजार कर रहे दर्शकों ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्टर बना कर शेयर किया है जिसमें राकि सावंत नागिन के अफ़तार में निजर आ रही है इस पोस्टर पर राकि का कुंखार लेकिन ग्लैमरस अफ़तार दिख रहा है जो फैंस को काफी पसंद आ रहा है राकि सावंत के इस अफ़तार को तो एक फैंस लगतार कॉमेंट कर रही है पोस्टर पर आ रहे ज्यादतर कॉमेंट्स मजा किया हैं जो राकी सावंद को निशाना बना कर लोगों ने किये हैं एक फैन ने कॉमेंट में लिखा है दीडी तुम सबसे पहले कॉरोना को ही डस लो तो वहीं दूसरे फैन ने लिखा है तुमने पहले ही दीपक कलाल को डस लिया है अब किसे डसने का इरादा है एक तक अपूर ने अभी तक नागिनचे की स्टार कास्ट का एलान नहीं किया है माना जा रहा है कि वो अपने ही किसी दोस्त को नागिन 6 के लिए कास्ट करेंगी एक्ता कपूर ने कुरोना वाइरस माहमारी की वजह से नागिन 5 को बंद करने का फैसला किया था क्योंकि वो सीरियल में खर्च होने वाली रकम कमाने में नाकामियाब हो रही थी सभी को उम्मीद है कि एक्ता कपूर बहुत ही जल्द नागिन 6 के साथ टीवी पर धमा के दर वापसी करेंगी और यह शो लंबे समय तक चलेगा